नमस्कार दोस्तों, वेलकम है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। और कैसे हैं आप सब, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आज मैं आप सबके साथ एक बहुत टेस्टी सी पनीर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और साथ में मैं बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स भी बताऊंगी। तो वीडियो पूरा अंत तक देखें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। ये सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने पालक लिया है। पालक को अच्छे से धो के साफ़ करके और बॉईल करते समय मैंने इसको बस ब्लांच करना होता है, ज़्यादा नहीं करना होता है। थोड़ा सा इसमें आप शुगर डाल दीजिए ताकि इसका जो कलर है वो बरकरार रहे, ज़्यादा हमें उबालना नहीं है। अब हम एक जार लेंगे, इसको ठंडा कर लेंगे और जार लेंगे, उसके अंदर पालक को डाल के इसका हमको पेस्ट बनाना, फाइन पेस्ट बनाना है। तो बस पानी जो बचा है उसको हमें फेंकना नहीं है, पानी को भी हमें रखना है, उसका यूज हम आगे करेंगे। तो बस अब हमने लिया है एक कढ़ाई, कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल डाला है कि जो सब्जियां होती हैं ना मस्टर्ड ऑयल में ही ज़्यादा अच्छी और टेस्टी बनती हैं। तो यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल मैं गरम कर लूँगी, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल में जब भी आप सब्ज़ी बनाएं तो उसको अच्छे से हीट कर लें, अगर कच्चा रहेगा तो उसमें टेस्ट अच्छा नहीं आता है। अब हमने यहाँ पे कटा हुआ प्याज और लहसुन, अदरक और, और मिर्च लिया है, उस सारी चीज़ों को हमने यहाँ पे ऑयल के अंदर ऐड कर दिया है। दो मैंने तेज़ पत्ते भी ऐड किए हैं, अगर आपके पास खड़ी लाल मिर्च हो तो दो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। प्याज को हमने गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लिया है, अच्छे से भून लेना है। अगर आप इस तरीके से जैसे मैं बनाती हूँ, अगर आपने एक सब्जी एक बार बनाई तो आप बार-बार ऐसी बनाना पसंद करेंगे। अब प्याज अच्छे से भून चुका है तो अब यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा कलर वाली लाल मिर्च, जिससे कि सब्जी का कलर और अच्छा आए, देखने में भी सब्जी सुंदर लगे। बस अब हम इस मसालों को ऑयल के अंदर अच्छे से भून लेंगे। ऑयल के अंदर मसाले को भूनने से सब्जी बहुत अच्छी बनती है, कलर बहुत अच्छा आता है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। उसके बाद जब ये अच्छे से मसाले भून जाते हैं तो देख सकते हैं ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया है। अब इस स्टेज पर हमको ऐड करना है दो टमाटर का पेस्ट। हमने यहाँ पे टमाटर का पेस्ट ऐड किया है, अगर आपको कटा हुआ ऐड करना है तो आप कटे भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन पेस्ट डालने से ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उसके बाद इस मसाले को हमें तीन से चार मिनट तक अच्छे से भूनना है, जो इसके अंदर पानी है वो जल जाए और टमाटर अच्छे से भून जाए और ऑयल सेपरेट हो जाए।
palak paneer बहुत हेल्दी होती है, ख़ास तौर पर बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि पालक में आयरन बहुत ज़्यादा पाया जाता है, जो कि हमारे हीमोग्लोबिन, हमारे बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे मसाले भून रहे हैं, तो बस जब तक मसाले भूनते हैं तब तक हम पनीर काट कर लेते हैं। पनीर को का शेप आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने पाँच लोगों के लिए 200 ग्राम पनीर लिया हुआ है। तो यहाँ पे हम पनीर मैं एकदम फ्रेश लाती हूँ। जो पैकेट के पनीर आते हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं। जब आप बनाओगे उस टाइम पे तो ठीक रहता है, लेकिन बाद में बहुत हार्ड हो जाते हैं। लेकिन हम ये जो है शॉप से लाते हैं, एकदम फ्रेश होते हैं और इतना अच्छा बनता है ये पनीर, इतना टेस्टी लगता है कि जब से मैं यहाँ से लेने लगी हूँ मैंने पैकेट वाला लेना बिल्कुल बंद कर दिया है। तो बस अब यहाँ पे देखिए मसाले भी अच्छे से भून गए हैं, ऑयल सेपरेट भी हो गया है। तो देख सकते हैं कितना अच्छे से कलर आया है। और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे जो हमने टमाटर का पेस्ट बना के रखा हुआ है। तो यहाँ पे टमाटर इसका पालक का पेस्ट ऐड कर देंगे। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। थिकनेस ग्रेवी की आप अपने अनुसार रखें। अगर आपको पूरी पराठे से खाने हैं तो थिक रख सकते हैं, और अगर आपको राइस के साथ खाना है तो थोड़ा सा आप पतला रखें। अब इसे पालक के साथ हम अच्छे से मिला लेंगे। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक बार मेरे कहने पे आप ज़रूर इस रेसिपी को बनाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो रेसिपी को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें। यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, क्योंकि जो एक लाइक होता है वो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो आप सबसे पहले लाइक कर दें, क्योंकि आप वीडियो देखने के चक्कर में लाइक करना भूल जाते हैं। तो मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दें। लाइक से हमें बहुत अच्छा लगता है, खुशी मिलती है, हमारी मेहनत सफल होती है कि हाँ, हमें भी पता चलता है कि आपको जो है हमारी रेसिपी अच्छी लग रही है। अगर लाइक नहीं मिलता है तो उससे हमें पता नहीं चलता है कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी, ताकि हम आगे भी अपने रेसिपी में और भी सुधार कर सकें। तो जैसा भी हो आप कमेंट करके ज़रूर बताया करें। तो यहाँ पे जो पनीर के टुकड़े थे वहाँ मैंने ऐड कर दिया है। मेरे यहाँ सबको कच्चा पनीर पसंद है। अगर आपके यहाँ थोड़ा सा सैलो फ्राई या फ्राई पसंद है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं फ्राई करके। बस यहाँ पे पनीर को मैंने ऐड कर दिया है। दो तीन मिनट इसको पकने दूँगी, उसके बाद हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। तो अब सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो एक बाउल में हम सर्व कर लेंगे। इस सब्ज़ी को आप पूरी पराठे या राइस, जीरा राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपके घर में कोई मेहमान आए तो भी आप बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। तो बस आज की रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा।
अब यहाँ पे मैंने जो मैंने पनीर के पीस लिए थे उसमें से तीन चार मैंने क्यूब बचा लिए थे, उनको मैंने ग्रेट कर लिया है और इसको मैंने सब्जी के अंदर ऐड कर दिया है। इससे क्या होता है कि सब्जी की जो थिकनेस है वो भी अच्छी हो जाती है और सब्जी भी खाने में भी टेस्टी। आपने देखा होगा मार्केट के पनीर में भी कद्दूकस किया हुआ पनीर पड़ा रहता है, तो इस तरीके से भी आप ऐड कर सकते हैं। तो बस मिलती हूँ अपनी नई वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना बेहद ख्याल रखें। थैंक।